आप देख रहे हैं इंडिया टाप लिंग सच की घबरें सकते पाएले हैं नवस्कार इंडियों स्वागाते वीकी नीज बलिया पुरानी पेंजन हराल में बहाल होगी अद्देच बिजे कुमार बंदू उतरबदे बलिया जिले में अटेवा पेंसन बचाओ मंच के तत्वाधान में टीडी कालेज के सवागार में मंदली समयलन का आईजन किया गया इस दोरन मुकतित अटेवा फेंसन बचाव मंच के राष्टी अध्यच बिजे कुमार बंदू ने मा सरसोती के पूजन एंधीव प्रजिलित कर समयलन का उद्गाटन किया इस दोरन अटेवा बलिया के अबलाक अध्यच अध्यच बिजिट अत्यतियों का अलवस्त से समानित किया गया साथी आज़न गड़वा मौ के अध्यचतों को जैपरकार नाय चित्र इसमेट चेन के रूम में बेट किया गया राजे इसमार प्रातिल विद्याला को सवरी काला बलिया यह आज किस प्रकार करकम है अट्यूरी कलेज में यह हम लोगों के बुढ़ापे की जो लाठी चीली गई है सरकार के द्वारा बुरानी पेंसल उसी के लिए हम लोग अपरसा अटेवा के बाइनर तले कर रहे हैं इस का मतलब आप लोग बुरानी पेंसल को ले कही माना हैं गया इत्तम यह हमारे जीवन गारा के प्रस्त है क्योंकि हम जब करता किताइनिक मुझूर के रूप लुक में काम कर रहे हमारे बुलहापे के लिए कोई विवस्ता सरकार के पास नहीं है यह माना जा रहा है आप किसी भी हट तक जाने के लत्यार है हाँ हाँ इसके ही अब सरकार से लोगतांतिर तरीके से हमेशा इसी दर अफ्ला लोगते रहेंगे अपनी माई के लिए पीछे नहीं है पीछे नहीं है कोई सवाल नहीं है पीछे बताईए मैं रुपकुमार याथा है जी आज बापो यहां टीडी करें में कैसा कारकम है पीछे नहीं के लिए पुरानी पेंसल की मांगे में हमको कठा हुए है और यहां मांग करते हैं कि हमारी पुरानी पेंसल वो 2004 के बाद बंद की गई है उसको बहाल किया जी अगर बहाल नहीं होती है तो केमरे में परदेश में जो हमारी सरकार पैठी हुई है हम उनसे उर्टा मांग कर देंगे कि आप भी नई पेंसल इसकिन जो लागू किया है हम लोगों तो पर उसको आप भी स्विकार करें अगर नहीं स्विकार करते हैं तो हमको पुरानी पेंसल दिए आप एक साथ एक से लेकर के ख़ई पेंसल ले रहे हैं आप विधायक बन जाते हैं उसका पेंसल लेते हैं मंत्री बन जाते हैं उसका पेंसल लेते हैं सांसत बनते हैं उसका पेंशन लेते हैं तो हम लोग के साथ ही अन्याइकु ये सुधाय हमको चाहिए और नहीं तो आप भी हमारी तरह नई पेंशन में स्विकार करिए और नहीं तो आने वाले दिनों में जो भी अट्रेवा के बैनर तरह संगर्स होगा उसकी सारी जिम्मदा प्राइब करांचारी रिटायर होगा तो अपनी जिम्का अपने बुढ़ापे की जिम्का इस पुरानी पेंशन से भरन पोशन करेंगा इसलिए आम लोग पीछे हटने वाले नहीं है जी मैं समीर विम्मार पांडे अटेवा बलिया जिला शच्वागा जी आज किस प्रकार कारक्रम था और इस कारक्रम में मुख खोटी ती आप लोगों किसनी बुलाया था यह आज देखिए वैसे पंडली असम मेलंद का देखिए बलिया की करांटिवारी भूम से और शुर अपने ग्रांटिकारी कदम से नई नई चायों तक लेगे हैं यहां तक की देश को आजाद कराने से लेकर संपर ग्रांटि जासे भी चीजों को यहीं से सुख दिया गया है और हंदता सफलता भी पाई लेकिन अभी जो हमारे आंदोलन में जिस तरीके से ग्रोथ होते पूर रूप से हम सपल नहीं हो पा रहे हैं तो बल्या से बंधु जी का मूल उदेश्टा जो हमारे राष्टी संयुजक है तो बल्या से शुरू होगा तो निश्चित रूप से प्रांटिक फैलेगी जो की प्रेंशन करांटि के रूप में इसका मतलब आप सरकार के जोका जब आंदोलन एक पूचाई पर जाता है और सरकारे अपने ताना साही रवहिया से चंगले का प्रियास करते हैं जिस तरह आप देखना है कि तमाम प्रियास किये जा रहे हैं विभागों में नीजी करना से लेकर तो उस चीज को रोकने के लिए हम लोग यह कोशिस करेंगे कि जो भी हमें करना पड़े जितना भी करना पड़े जैसे कि अभी जो खून देने की जो गात है बंदू जी का यही कहना है कि पहले हम जवानी में खून देंगे फिर बुड़ापे में हम पेंशन लेगे अगर नहीं किया जाता है तो हमारे रभी भाई तक भी कहा कि आप ही पेंशन न लेते हुए नियू पेंशन इसकी ने आप भी आए हमें वह स्विकार है अगर आप को पुरानी पेंशन चाहिए तो हमें भी पुरापा खराब होगा तो यह अच्छी बात नहीं होगी हम पूरे तन मंधन से हम सारे करमचारी जो है अपने जीवन का हमों समय लगाते हैं और बुड़ापे में जो है हमको पेंशन नमें करने के लिए आयोजन हुआ है यह सारे लोग यहां जो लिक्ता हुआ है जंसंग्य किसने होगी यहां 10-15,000 के अपने इसका है किसका मतलए इसका मतलए यहां आप लोग पीछे नहीं अटेंगे हम्हारी पुर्णी पिंशन बहाल नहीं की जाती है तक पीछे नहीं हो है आज यहां पर आजमगर मंदल का पेंचन कांति भी सम्मेलन नहीं था और अटिवा का इस आंदोनन का इस सम्मेलन का बस एक ही मकसद है कि पुर्वानी पेंचन यह हम यह देख रहे हैं कर दीन संगर चल यह बहुत दिन हो गया फिर भी सरकार कुछ पहन ही कि हां निश्यतुर्व से आपकी बात सही है कि सरकारों की जिस तरह से पाहल होना चाहिए सांदोन नहीं हुआ लेकिन यह नहीं कर सकते कि हम संगर समें आगे रहेंगे बहुत सारी आज का सम्मेलन चाहे ओपी राई जी रहें हो हमारी समिक पांडे जिला सोचे रहें जी लोगों ने मेहनत करके आज आपने देखा हो खुद आपका तमाम अन्भो रहा होगा लेकिन उसको लगता इस तरह की सम्मेलन आपने कभी ने देखा हाल में जितने लोग थे उससे बिजने से बनाने का प्रयास ना किया है हर चीज ब्लस माने से नहीं चलती है हर चीज लाभान से नहीं चलती है इस देश में सिच्छा इस देश में स्वास्त है यह हमारी सरकारों की मिजारी है उसे पैसा कितना आ रहा कितना जा रहा हो विसे नहीं है विसे होए कि उसको स्वास्त मिल ला उसको सिच्छा मिल ले नहीं मिल रही है यह महत्तुम्जी है जी अगर आपकी सरकार की माहिए अ उसका नारा है जवानी में रख फून देंगे और बुढ़ापे में पिंसल देंगे ये नारा है और अगर उसके बाद भी सरकार नहीं चेती है क्योंकि हम लोग प्रकाजी के अनुआई हैं उनकी भूमी से हैं गांधी जीस देश को आंदोलन करके तमाम सारी आजादी रचनात्मक तरीके से घेरेंगे हट तरह से घेरेंगे जिदर आप जाओ उधर घेरेंगे अगर रग्दान के बाद भी सरकारों का चेतना उधर सम नहीं बढ़ी तो दो फरवरी को पूरे हिंदुस्तान से लोग दिली को घेरने की तयारी कर रहे हैं दो फरवरी को हम लोग जाएंगे तो कि तीन तारीकों बजट अपकी पेशने की सती में हैं तो हम लोग सरकार से बित्मंत्री से पदामंत्री से कहेंगे नोजवानों के लिए बजट में क्या है जी इसके मतला पीछे नहीं हटनेंगे और आज जहां से जिस भूमी से खड़े हो गए वहां तो अं पर नहीं पा रहे हैं जब कि सत्थ बताओं यह जो पिचारा लड़ रहा है प्रिंसन की उन्हां अधिकारियों के भी लड़ रहा है क्योंको उनकी भी पेंसन चली गई है अज हमारे दो दो पीसी अधिकारियों से मिलने आए उन्होंने भी एक हाँ भाई साम आने सकता इडिकी तिक